नमस्कार, मैं हूं vaibhavanathsharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies। दर्शकों, आप लोगों की तरफ से लगातार क्वेरीज आ रही थी कि वास्तु से संबंधित कुछ और जानकारी उपलब्ध कराएं। मैंने बहुत सारे वास्तु से संबंधित उपाय और जानकारियां आप लोगों को पहले भी उपलब्ध करा रखी हैं, जो मेरे यूट्यूब चैनल में वास्तु से रिलेटेड प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। आज हम लोग इसी क्रम में चर्चा करेंगे कि आ, लोग वास्तु में ये मानते हैं कि उत्तरमुखी मकान और पूर्वमुखी मकान सबसे ज्यादा शुभ होते हैं। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि किन परिस्थितियों में उत्तरमुखी मकान भी आपको बहुत बड़ा नुकसान दे सकते हैं। आपको जानकर के आश्चर्य होगा, शास्त्र तो कहता है कि मकान हो तो पूर्वमुखी हो या उत्तरमुखी हो। अब उत्तरमुखी मकान कैसे आपका नुकसान करेगा, बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आमतौर पर लोगों का यह मानना है कि उत्तर की ओर जिस मकान का मुख्य प्रवेश द्वार होता है उस घर में रहने वाले लोग खुशी से परिपूर्ण होते हैं, बहुत स्वस्थ होते हैं, समृद्ध होते हैं, खुशी उनके घर में होती है। इसलिए लोग उत्तरमुखी मकान ही खोजते हैं और ऐसे ही मकान में किराए पर भी रहने का प्रयास करते हैं। लेकिन व्यावहारिकता में ऐसा देखने में आता है कि उत्तर की ओर मुख वाले मकान में रहने वाले लोग भी कई बार परेशान हो जाते हैं और कई तरह की समस्याओं से उनका भी सामना होता रहता है। दरअसल घर का मुख्य द्वार भले ही उत्तर में हो, लेकिन इसमें वास्तु के नियमों का यदि पालन नहीं किया गया बनाते समय, तो उत्तरमुखी घर में रहने वाले व्यक्ति भी कष्ट पाते हैं। उत्तरमुखी घर में मुख्य द्वार पूर्व की बजाय, देखिए शास्त्र का नियम है कि अगर प्लॉट आपका नॉर्थ फेसिंग है, उत्तरमुखी है, तो घर का एंट्रेंस जो है वो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से हो, यानी उत्तरमुखी मकान में पूर्व की तरफ से ईशान कोण में आपका प्रवेश द्वार होना चाहिए। अब अगर आपको पूर्व की तरफ से प्रवेश द्वार नहीं मिल रहा है, यानी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर उत्तर पूर्व के कोने में प्रवेश द्वार नहीं मिल रहा है, और आपने किसी मजबूरी की वजह से वायव्य कोण की तरफ, पश्चिम की तरफ बढ़ करके अपना एंट्रेंस बना लिया और आप नॉर्थ वेस्ट की तरफ के एंट्रेंस को यूज करने लगे, तो समझ लीजिए कि आपके जीवन में भयंकर समस्याएं उसी दिन से आना शुरू हो जाएंगी। अगर घर का मुख्य प्रवेश द्वार जो है वो पश्चिम की तरफ, पूर्व प्लॉट में पश्चिम की, उत्तरमुखी प्लॉट में पश्चिम की तरफ बढ़ा हुआ है, यानी वायव्य कोण की तरफ बढ़ा हुआ है, तो ऐसे में व्यक्ति जो है अपने घर में बहुत लंबे समय तक टिक नहीं पाता, भवन स्वामी वहां बहुत समय तक रह नहीं पाता, और ऐसे घर के मुखिया को पैसा कमाने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय बाहर ही रहना पड़ता है, अपना घर छोड़ करके, परिवार छोड़ करके बाहर संघर्ष की स्थिति आ जाती है। बहुत से लोग उत्तर पश्चिम में मुख्य प्रवेश द्वार के पास ही भूमिगत पानी की टंकी यानी अंडरग्राउंड वाटर टैंक बना लेते हैं या बोरिंग बनवा लेते हैं। इससे वास्तु दोष और ज्यादा गंभीर हो जाता है। वो जो वास्तु दोष पहले ही था उत्तर पश्चिम वायव्य के एंट्रेंस वाला, यानी वायव्य कोण के प्रवेश द्वार वाला, वहां पे बोरिंग करा देने से या अंडरग्राउंड वाटर टैंक बना देने से वो वास्तु दोष और ज्यादा गंभीर हो जाता है। और घर में चोरी की संभावनाएं, परिवार में बच्चों में आपसी वैमनस्यता, वाद विवाद, तनाव की स्थिति और बढ़ने की संभावना हो जाती है। भाइयों में भी झगड़ा होता है और उनकी बहुओं में भी कलह क्लेश की स्थिति रहती है, यानी घर का सुख चैन हमेशा के लिए फिर इस दोष की वजह से चला जाता है। ऐसे घर में रहने वाली महिलाएं अधिक चंचल भी होती हैं और उन घर में टिकती भी कम है और उनको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी लगातार बनी रहती हैं। कुछ लोग उत्तरमुखी जमीन में पश्चिम दिशा में अधिक खाली स्थान छोड़ देते हैं। ऐसे में ऐसे घर में रहने वाले पुरुषों को शारीरिक, मानसिक और आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि हमारा शास्त्र कहता है कि किसी भी प्लॉट में जब आप उत्तरमुखी हो या पूर्वमुखी मकान हो, जब भी आप घर बनाएं तो पश्चिम और दक्षिण में कंस्ट्रक्शन ज्यादा हो, यानी पश्चिम और दक्षिण की तरफ खुली जगह कम हो, पूरब और उत्तर की तरफ खुली जगह ज्यादा हो। वहीं अगर आप पश्चिम में या दक्षिण में खुली जगह ज्यादा छोड़ देंगे तो निश्चित तौर पर आपके ऊपर तमाम तरीके के संकट, आर्थिक परेशानियां, सामाजिक परेशानियां, पारिवारिक दबाव वगैरह आने लग जाएंगे। उत्तरमुखी घर में गंदे पानी का जो निकास है, यानी सेप्टिक टैंक जो है, दक्षिण में रखना वास्तु के अनुकूल नहीं होता है। इससे परिवार की स्त्रियों को कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। घर से जो भी गंदे पानी की निकासी है वो हमेशा उत्तर से होकर के पूर्व को निकले, ये वास्तु के अनुसार ही सही माना जाता है, वास्तु सम्मत यही होता है। उत्तरमुखी घर को किस तरीके से आप भाग्यशाली बना सकते हैं उसके भी कुछ सुझाव, कुछ टिप्स आपको मैं बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। कंपाउंड वॉल को घर के मुख्य द्वार पूर्व की ओर आप अगर रखते हैं, उत्तर पूर्व की ओर रखते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है। दक्षिण पूर्व में कुछ भाग खुला आप छोड़ सकते हैं। उत्तर की तुलना में दक्षिण दिशा में और पूर्व की तुलना में पश्चिम दिशा में आपको खुली जगह कम छोड़नी चाहिए। यानी जैसे मैंने समझाया कि दक्षिण और पश्चिम में आपको ज्यादा कंस्ट्रक्शन रखना है, उत्तर और पूर्व में आपको कम से कम कंस्ट्रक्शन रखना है। उसको जितना खुला जितना हल्का रखेंगे उतना आपके लिए शुभ होगा। भूमिगत पानी का स्रोत जो है वो उत्तर दिशा में बनाएं, चाहे वो अंडरग्राउंड वाटर टैंक हो या बोरिंग कराना हो। ईशान कोण या पूर्व दिशा में अगर आप बनाते हैं तो वो और भी शुभ होता है। सेप्टिक टैंक के मध्य पूर्व या मध्य उत्तर दिशा में बनवाएं और पानी जो है वो उत्तर से होते हुए पूर्व निकले, जो आपका वेस्ट वाटर है, तो वो बहुत शुभ माना जाता है। घर के फर्श का एवं प्लॉट का ढाल जो है वो उत्तर और पूर्व दिशा की ओर रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। और जैसे मैंने कहा कि जब भी आप घर का प्रवेश द्वार बनाते हैं, उत्तरमुखी मकान हो या पूर्वमुखी मकान हो, तो प्रयास करना चाहिए कि ईशान कोण से यानी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से आपका प्रवेश द्वार हो। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी जानकारियां, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो उनको लाइक और शेयर जरूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. धन्यवाद।